वैसे तो Trigonometry Table जो होता है वो कुछ ऐसे दिखता है, पर ये आता कहाँ से है और इसे याद कैसे करें वो डिस्कस करते हैं पहले। सबसे पहले तो जो हमारे एंगल्स होते हैं वो होते हैं 0 डिग्री, 30, 45, 60 डिग्री और 90 डिग्री। यानी 0 से 90 के बीच में सारे एंगल्स होते हैं और ये होते हैं सारे। और हम यहाँ पे पहले डिस्कस करेंगे साइन, cos और tan को। अब आप नोटिस करो मैंने ये रो खाली छोड़ी हुई है, ये हमने सिर्फ याद करने के लिए छोड़ी है। ये कैसे याद करेंगे नंबर्स? सबसे पहले तो मैं इसको लिखता हूँ 0 divide by 4, 1 divide by 4, 2 divide by 4, 3 divide by 4 और 4 डिवाइड बाय 4, ठीक है। और फिर मैं करता हूँ इन सब का रूट। अब इसका क्या मतलब हुआ? अब देखो 0 डिवाइड बाय 4 होता है 0, तो ये होगा रूट ऑफ 0 और रूट ऑफ 0 की वैल्यू होगी 0, ठीक है। ऐसे ही रूट वन बाय फोर ये होगा वन बाय टू का स्क्वायर का रूट, स्क्वायर और रूट कैंसिल, तो ये आएगा वन बाय टू, तो यहाँ पे वन बाय टू। ऐसे ही ये होगा टू बाय फोर होगा वन बाय टू, तो रूट वन बाय टू यानी वन बाय रूट टू। ऐसे ही ये होगा न्यूमरेटर में रूट थ्री, डिनोमिनेटर में रूट फोर और रूट फोर, रूट फोर क्या होगा मेरा, यहाँ लिख देता हूँ, रूट फोर होगा रूट टू का स्क्वायर, स्क्वायर रूट कैंसिल, तो ये आएगा टू, यानी ये आएगा रूट थ्री बाई टू। और रूट फोर बाय फोर होगा रूट ऑफ वन और रूट ऑफ वन होता है वन, तो ये आएगा वन, ठीक है। तो साइन थीटा की वैल्यूज इन सारे एंगल्स में ये है, ठीक है। यानी साइन 0 डिग्री की वैल्यू 0 है, साइन 30 डिग्री की वैल्यू वन बाई टू है, 45 डिग्री की one by root two, sixty degree की root three by two, ninety degree की वन, ठीक है। आप वैसे तो ये याद कर लो, पहले तो ये याद करो कि कौन कौन से एंगल हैं, 0, 30, 45, 60 और 90 एंगल्स हैं। फिर आप सिर्फ साइन की वैल्यूज याद कर लो, 0, 1 by two, one by root two, root three by two, one. और वैसे आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आप जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, जो यहाँ पे क्वेश्चंस हैं वो और जो NCERT में क्वेश्चंस हैं वो, उनसे आपको प्रैक्टिस हो जाएगी और फिर अपने आप ही याद हो जाएगा। या अगर कभी-कभी याद नहीं होते तो आपको तरीका बता दिया, आप इसको लिखो root zero by four, root one by four, root two by four, root three by four और रूट फोर बाय फोर, फिर आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। तो साइन थीटा के ऐसे याद करते हैं।
और जो cos थीटा होता है ना, उसके बिल्कुल उल्टा शुरू होता है, यानी cos थीटा का 0 डिग्री होगा, साइन थीटा का 1। उल्टा का मतलब क्या हुआ, यानी ये देखो ये 0 से यहाँ जा रहा है, इसकी इस डायरेक्शन में, इसकी उल्टी डायरेक्शन में ले जाओ, यहाँ से लेके यहाँ तक ले जाओ, यानी इसको लिखो 1 root three by two, one by root two, one by two और 0, ठीक है। तो यानी मैंने साइन को बस उल्टा लिख दिया, मैंने 1 से स्टार्ट करा, फिर root three by two, one by root two, one by two और 0, तो ये होगी cos की वैल्यूज, ठीक है। तो 1 root three by two, one by root two, one by two और 0, ठीक है। अब देखो, जब आपको साइन थीटा पता है और cos थीटा पता है, तो tan थीटा क्या होता है मेरा, tan थीटा होता है sine theta by cos theta, है ना। तो यहाँ पे 0 बाय 1 ये होगा tan theta, 0 बाय 1 होगा, न्यूमरेटर में 0 है तो 0। ऐसे यहाँ पे होगा 1 by two divide by root three by two, two और टू कैंसिल, रूट थ्री बढ़ेगा डिनोमिनेटर में तो ये आएगा 1 बाय रूट थ्री। यहाँ पे 1 by root two divide by one by root two, ये पूरा पूरा कैंसिल, तो ये आएगा 1। यहाँ पे root three by two divide by one by two, two और टू कैंसिल, रूट थ्री न्यूमरेटर में, और यहाँ पे आएगा 1 बाय ज़ीरो। अब देखो, जब भी ज़ीरो से कोई भी नंबर डिवाइड होता है तो वो होता है नॉट डिफाइंड, ठीक है। हम कभी भी ज़ीरो से किसी भी नंबर को डिवाइड नहीं करते, ठीक है। आप 100 बाय ज़ीरो लिखो, 1000 बाय ज़ीरो लिखो, इन्फिनिटी, सॉरी इन्फिनिटी नहीं, माइनस वन बाई ज़ीरो लिखो, तो वो सारा नॉट डिफाइंड होगा, ठीक है। नॉट डिफाइंड का मतलब कि पता ही नहीं क्या वैल्यू है। कभी-कभी इसे इन्फिनिटी भी कहते हैं, इन्फिनिटी की बहुत बड़ी वैल्यू है, मुझे पता नहीं कितनी बड़ी है, ठीक है। पर वैसे मैथमेटिकली नॉट डिफाइंड ही कहते हैं, इन्फिनिटी नहीं कहते। और इन्फिनिटी का सिंबल ये होता है, जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, पर आप नॉट डिफाइंड लिखना कहीं भी हो, ठीक है। तो जैसे साइन थीटा का आपने याद कर लिया, फिर cos थीटा का ऑटोमेटिक हो जाएगा और tan थीटा का भी ऑटोमेटिक, जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे उतना हो जाएगा, ठीक है। तो तरीका बता दिया, sine theta, cos theta, tan theta आ गया। अब अगर cosec है तो cosec होता है 1 बाय साइन, तो जितना भी साइन है उसको डिवाइड कर दो। ऐसे ही sec होता है 1 बाय cos, तो जितना भी cos है उसको डिवाइड कर दो। Cot होता है 1 बाय tan, तो जितना भी tan है उसको डिवाइड कर दो, तो आपका टेबल आएगा कुछ ऐसा। मैं चाहता हूं कि आप वीडियो पॉज करो, थोड़ा सा पीछे जाओ और जैसे मैंने अभी ये Table डिराइव करा है वैसे आप अपने पेन पेपर में ये Table खुद लिखो, ठीक है। एक बार ही लिखो, that is more than enough, और फिर जितने क्वेश्चंस हैं वो प्रैक्टिस करो तो काम बन जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई हमारी Trigonometry Table की बिगिनिंग। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे जितने भी वैल्यूज हैं जो हमने अभी डिस्कस कर लिए। इसके बाद याद कैसे करते हैं ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम करेंगे 10 हमारे स्पेशल Teachoo questions, जहाँ पे 1 मार्क्स 4 मार्क्स के क्वेश्चंस और काफी सारे क्वेश्चंस पास्ट ईयर पेपर से आए हुए हैं। मैं हूं दवनीत, आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं हमारे स्पेशल Teachoo क्वेश्चन से। यहाँ पे एक ट्रायंगल एबीसी गिवन है, राइट एंगल्ड एट सी, यानी एक राइट एंगल ट्रायंगल है जहां पे राइट एंगल सी पे है, तो यानी ये सी है, तो मैं मान लेता हूं ये ए है और ये बी, तो ये ट्रायंगल एबीसी हो गया, ठीक है। मुझे निकालनी है वैल्यू cos A plus B की, यानी cos A plus cos B की। अब यार ये थोड़ा सा टिपिकल है, इसीलिए क्योंकि cos A plus B तो मुझे पता ही नहीं क्या है, लेकिन मुझे A plus B plus C पता है क्या है ना। एंगल सम प्रॉपर्टी से ये होगा 180 degree, A plus B plus C. Angle C की वैल्यू हमें पता है 90 डिग्री है ना, तो A plus B की वैल्यू क्या आएगी 180 माइनस 90 यानी 90 डिग्री। तो मतलब cos A plus B होगा अब cos 90 डिग्री, ठीक है। अब हमारा Table कैसे होता था, 0 डिग्री, 30, 45, 60, 90, ठीक है, ये होता था। पहले साइन आता था और कैसे स्टार्ट होता था, 0, 1 by two, 1 by root two, root three by two और 1। cos के लिए उल्टा, तो बिल्कुल उल्टा, 1, root three by two, 1 by root two, 1 by two और 0। तो cos 90 डिग्री क्या आया, 0, तो ये 0, ठीक है। जैसे ये Table मैंने अभी बनाया वैसे आप हर एक क्वेश्चन, स्पेशली जो पहली बारी कर रहे हो आप, तो हर एक क्वेश्चन में वो ये खुद अटेम्प्ट करना, ठीक है। जितना आप ये Table खुद बनाओगे उतना आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। और बस इसी वीडियो की बात है जो फर्स्ट टाइम देख रहे हो आप, उसके बाद जब आप रिवीजन करोगे सेम वीडियो की, इसी वीडियो की जब रिवीजन करोगे तो आपको इमीडिएटली क्लिक कर जाएगा और आपको आंसर भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ओके, एक और 1 मार्क का क्वेश्चन करते हैं।
यहाँ पे sec थीटा साइन थीटा की वैल्यू जीरो गिवन है, थीटा की वैल्यू निकालनी है। अब देखो जब भी ऐसे कॉम्प्लिकेटेड सी इक्वेशन गिवन होती है ना, तो मैं कोशिश करता हूँ इसे कन्वर्ट करने की साइन या cos में, ठीक है, उससे आसान हो जाता है सब कुछ। तो सबसे पहले तो इस sec को कन्वर्ट करता हूँ cos में, इसे लिखता हूँ वन बाय cos थीटा। अब ये है मेरा sine theta by cos theta, और साइन बाय cos क्या होता है हमारा, देखा देखा लग रहा है ना, tan थीटा। तो यानी tan थीटा की वैल्यू जीरो है। ओके, अब tan थीटा जीरो कब होता है? मुझे पता है tan थीटा होता है sine theta by cos theta. Tan theta zero होता है जब साइन जीरो होता है, यानी जीरो डिग्री पे। अगर नहीं याद है तो टेबल द्वारा बनाओ, zero, one by two, one by root two, root three by two और वन। तो ये हो गया साइन का एंगल। लिख देता हूँ दोबारा, zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree. Cos के लिए एग्जैक्टली उल्टा, तो one, root three by two, one by root two, one by two और ज़ीरो। और tan के लिए क्या होता है, साइन बाय cos, तो ज़ीरो बाय वन होगा ज़ीरो। तो ज़ीरो डिग्री पे tan की वैल्यू ज़ीरो, तो यानी थीटा आएगा ज़ीरो डिग्री, ठीक है। ये बना भी दिया table, tan theta zero degree पे ज़ीरो होता है, तो थीटा ज़ीरो डिग्री। ओके, इस क्वेश्चन में कह रहा है कि cos थीटा की वैल्यू को क्या होता है जब थीटा इंक्रीज करता है ज़ीरो से नाइन्टी। अच्छा, इसके लिए अगर मैं टेबल देखूं हमारा, तो देखो पहले तो साइन थीटा की बात करते हैं, ठीक है। जब थीटा ज़ीरो से नाइन्टी की तरफ जा रहा है तो साइन की वैल्यू बढ़ रही है, ठीक है। कैसे बढ़ रही है? पहले ज़ीरो थी, फिर वन बाई टू यानी पॉइंट फाइव हो गई, ठीक है। उसके बाद थी वन बाई रूट टू। देखो वन बाई टू बड़ा है या वन बाई रूट टू, इसके लिए वन बाई रूट टू को लिखता हूं मैं, इसका एग्जैक्ट वैल्यू one point four one four होती है। तो मुझे ये पता है डिनोमिनेटर जिसका छोटा होगा वो नंबर बड़ा होगा, है ना। जैसे जैसे कि मुझे पता है वन बाई टू बड़ा है वन बाई थ्री से, तो ऐसे ही one point four one four बड़ा होगा वन बाई टू से, तो ये वन बाई रूट टू बड़ा है मेरा वन बाई टू से। अब root three by two, root three by two ये होगा मेरा, रूट थ्री की वैल्यू होती है one point seven three by two, तो ये आएगा पॉइंट एट, और ये one point four one four से बड़ा है, ठीक है।
तो ये यानी ये रूट थ्री बाई टू बड़ा है इस वन बाई रूट टू से, और वन तो ऑब्वियसली बड़ा है क्योंकि पॉइंट एट से बड़ा तो वन हुआ। यानी साइन की वैल्यू जीरो से लेके वन तक बढ़ रही है जब एंगल बढ़ रहे हैं। ऐसे ही साइन की वैल्यू बढ़ रही है। अब देखो cos की क्या हो रही है, तो cos के केस में पहले स्टार्ट होता है वन से, फिर पॉइंट एट, फिर वन बाई रूट टू, फिर वन बाई टू, यानी कम हो रही है। तो cos थीटा की value decreases from one to zero, ठीक है। माना वन मार्क का क्वेश्चन है, पर मेरे को आपको कंसेप्ट एक्सप्लेन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि चैप्टर ही ऐसा है, इनिशियली जब आता है तो सबको दिक्कत होती है, पर एक बार क्लिक हो जाता है तो आसान हो जाता है, ठीक है। तो लॉजिक समझ आ गया, और अगर अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक कर देना यार, और जितना हो सके उतना शेयर करना इस वीडियो को। ओके, ये एक बार खुद ट्राई करो, ये तो आसान है, बस सॉल्व ही करना है। साइन 90, ये मुझे पता है साइन 90 की वैल्यू वन होती है, cos 45 की वैल्यू होती है one by root two, cosec thirty, पर ये तो वन बाई cosec है ना, तो मैं वन बाई cosec को लिख सकता हूँ साइन, तो वन बाई cosec थर्टी को लिखता हूँ साइन थर्टी डिग्री, और साइन थर्टी होता है zero one by two one by two, है ना। अब आप देखोगे कि यार सर को कैसे याद है फॉर्मूले, क्योंकि मैंने प्रैक्टिस करी है यार, इसलिए याद है। आपके लिए आप हमेशा टेबल बनाओ दोबारा से, जितना हो सके उतने क्वेश्चन में टेबल बनाओ जब तक आपको याद ना हो जाए, ऐसे ऑन द टिप्स ना हो जाए तब तक टेबल बनाओ, ठीक है। साइन 90 देख लो वन है, cos 45 one by root two, और cosec थर्टी होगा साइन थर्टी डिग्री, साइन थर्टी है मेरा वन बाई टू, तो ये आएगा root two plus one by two, LCM लेता हूँ तो ये आएगा two root two plus one by two, ठीक है। अच्छा एक और चीज़ का ध्यान रखना, 45 डिग्री पे साइन और cos इक्वल होते हैं, ठीक है, ये चीज़ का ध्यान रखना। और tan थीटा की वैल्यू भी वन फोर्टी फाइव डिग्री पे होती है, ओके। और ज़ीरो और 90 के बीच का एंगल, यानी एग्जैक्ट बीच का एंगल भी 45 डिग्री है, यानी बिल्कुल बीच में मेरी दोनों साइन cos की वैल्यू इक्वल होती हैं, ओके। ओके, यहाँ पे गिवन है रूट टू साइन थीटा की वैल्यू वन, इसकी वैल्यू निकालनी है यार। आ, अच्छा पहली बात तो मैं इसको ना रूट टू को राइट साइड ले जाता हूँ, तो साइन थीटा आएगा वन बाई रूट टू, और sine theta one by root two होता है फोर्टी फाइव डिग्री पे, ये मुझे पता है, तो थीटा फोर्टी फाइव डिग्री आ गया, ठीक है। अब इसकी वैल्यू निकालने के लिए मैं थीटा की वैल्यू पुट करता हूँ फोर्टी फाइव डिग्री, तो sec square forty five cosec square forty five degree. अब हमने अभी डिस्कस करा था कि साइन फोर्टी फाइव इक्वल होता है cos फोर्टी फाइव डिग्री के, यानी one by sine forty five ये भी इक्वल होगा one by cos forty five के ऑब्वियसली। तो इसका मतलब cosec 45 इक्वल होगा sec 45 के, तो यानी sec square 45 cosec square 45 same होंगे, कैंसिल हो जाएगा, आंसर आएगा जीरो। ठीक है, और वैसे वैल्यू क्या होती है इनकी? साइन 45 होता है one by root two, sine 45 one by root two, तो cosec 45 क्या होगा? One by sine, one by sine 45, यानी one by one by root two, तो ये यहाँ पे डिनोमिनेटर में ऊपर चला जाएगा तो ये आएगा रूट टू। तो cosec 45 की value root two, sec 45 की वैल्यू भी रूट टू, तो ये आएगा रूट टू का स्क्वायर माइनस रूट टू का स्क्वायर, सेम वैल्यू है तो ये जीरो आ जाएगा। ठीक है, अब एक डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे cos A minus B sin A plus B की value root three by two given है। मुझे एंगल ए और एंगल बी निकालने हैं। अच्छा, एक और चीज़ गिवन है कि ए प्लस बी और A minus B acute angles हैं। अक्यूट का मतलब इनकी वैल्यू लेस देन 90 डिग्री है, यानी ए प्लस बी की लेस देन 90 है, ए माइनस बी की भी लेस देन 90 है। ठीक है, अच्छा, अब cos A minus B की value root three by two है, cos theta की value root three by two. मैं निकालता हूँ, दोबारा फॉर्मूला लगाता हूँ, सॉरी टेबल बनाता हूँ। Zero, thirty, forty five, sixty, ninety. Sine का क्या था? Zero, one by two, one by root two, root three by two और वन। cos का क्या था? One, root three by two, one by root two, one by two और ज़ीरो। cos थीटा की value root three by two होती है या थर्टी डिग्री पे, तो a माइनस बी की वैल्यू थर्टी डिग्री है। इसको फर्स्ट इक्वेशन कह देता हूँ। ऐसे ही साइन ए प्लस बी की value root three by two है, sine root three by two को होता है सिक्सटी डिग्री पे, यहाँ पे, तो साइन, सॉरी ये गलत लिख दिया मैंने, साइन ए प्लस बी होगा साइन सिक्सटी डिग्री, यानी ए प्लस बी की वैल्यू सिक्सटी डिग्री आएगी। इसे सेकेंड इक्वेशन कह देते हैं। अब मेरी ये फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन है, इन दोनों को सॉल्व करूंगा, एंगल ए और एंगल बी आ जाएगा। मैं इन दोनों को ऐड करता हूँ तो minus B plus B cancel, यहाँ लेफ्ट साइड में आएगा टू ए, राइट साइड में नाइन्टी डिग्री, ए आएगा नाइन्टी बाई टू यानी फोर्टी फाइव डिग्री। यही ए की वैल्यू फोर्टी फाइव किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो, आंसर सेम आएगा आपका। मैं फर्स्ट इक्वेशन में पुट करूँ तो यहाँ पे बी की वैल्यू आती है फिफ्टीन डिग्री, तो यानी ए फोर्टी फाइव बी फिफ्टीन डिग्री है आंसर।
अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं जो इवैल्यूएटिंग वाले हैं, यानी ऐसी इक्वेशन गिवन है उन्हें सॉल्व करना है। जितने भी क्वेश्चंस बचे हैं वो सारे ऐसे ही हैं, करते हैं उसे। ये वाले क्वेश्चंस करने के लिए आप पहले तो टेबल बना लेना, यानी ऐसे 0, 30, 45, 60 लिख के आप साइन cos tan का टेबल बना लेना अगर आपको अभी तक याद नहीं है तो। अगर आप पहली बार अटेम्प्ट करो तो पक्का बना लेना क्वेश्चन, ठीक है, टेबल बना लेना पक्का। यहाँ पे ये इवैल्यूएट करना है हमें। अब देखो tan 30 डिग्री, tan 30 होता है वन बाई रूट थ्री, इसका स्क्वायर है। साइन 30 होता है one by two, sine 30 cos 60 same होते हैं, ये वन बाई टू होता है। साइन 90 होता है वन, तो वन का स्क्वायर। tan 60 डिग्री होता है रूट थ्री का square minus two into tan forty five होता है वन, cos 0 होता है वन, तो वन का स्क्वायर, साइन 90 होता है वन, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे इसे सॉल्व करते हैं। वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर में वन का स्क्वायर होगा वन और रूट थ्री का स्क्वायर होगा रूट और स्क्वायर कैंसिल, नीचे थ्री आएगा। ऐसे यहाँ पे रूट थ्री का स्क्वायर में रूट स्क्वायर कैंसिल, यहाँ पे थ्री बचेगा ये वाला, ठीक है। इसे सॉल्व करूंगा तो मेरा आंसर आता है माइनस वन बाई थ्री। इस क्वेश्चन में दो मिस्टेक्स हो सकती हैं। एक तो आपने यहाँ से यहाँ पे वैल्यूज कुछ गलत लिख दी हैं, या यहाँ से यहाँ पे कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी हो। तो अगर आपको चाहिए कि मैं कैलकुलेशन मिस्टेक समझा दूं आपकी, तो कोई दिक्कत नहीं, मुझे कमेंट कर दो, या अगर शर्म आ रही है कमेंट करने में तो मुझे ईमेल कर दो, मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा कि कैसे कैलकुलेशन करनी है फ्रैक्शन में, क्योंकि थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, मेरे लिए भी होता है, ठीक है। ओके, यहाँ पे ये सॉल्व करना है, ये वैल्यू तो आसान है। साइन 30 होता है वन बाई टू, तो इसमें वन बाई टू की पावर फोर, cos 60 भी वन बाई टू होता है तो वन बाई टू की पावर फोर, cos 45 होता है वन बाई रूट टू का स्क्वायर, साइन 90 होता है वन, तो माइनस वन का स्क्वायर। तो बस अब सॉल्व भी करना है। टू की पावर फोर होती है सिक्सटीन, तो वन बाई टू की पावर फोर होगा वन बाई सिक्सटीन, ठीक है। यहाँ पे वन बाई रूट टू का स्क्वायर, रूट और रूट और स्क्वायर कैंसिल, टू हो जाएगा, ठीक है। अगेन यहाँ पे माइनस हाफ है और एक माइनस का साइन बाहर है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है, तो प्लस थ्री बाई टू आएगा, तो ये आंसर आएगा टू। थोड़े से और इवेल्युएटिंग वाले देख लेते हैं। अब आते हैं फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन। फ्रैक्शन में tan 30 डिग्री, अच्छा tan 30 होता है वन बाई रूट थ्री, तो उसका स्क्वायर, tan 60 होता है रूट थ्री, Cosec 30 ये होता है वन बाय साइन थर्टी और साइन थर्टी होता है वन बाय टू, तो cosec थर्टी आएगा टू। tan 45 की वैल्यू वन होती है और क्योंकि tan 45 वन है तो cot 45 भी वन होगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने टेबल भी बना दिया था आपके लिए, चेक कर सकते हो, ये वैल्यू है। सॉल्व करेंगे इसको तो आंसर आता है फाइव। एक ये वाला है फ्रैक्शन वाला, यहाँ पे cos 60 की बात हो रहा है। cos 60 होता है वन बाई टू, उसका स्क्वायर है। cos 30 होता है रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर। tan 45 होता है वन। अच्छा, sin 30 होता है वन बाई टू का स्क्वायर है, इसमें साइन स्क्वायर थर्टी है। cos square sixty, cos square sixty तो हाँ वन बाई टू ही होता है, cos sixty one by two होता है, उसका स्क्वायर वन बाई टू। तो ये कुछ ऐसे आएगा। इसे सॉल्व करें तो ये सॉल्व करके आता है थर्टीन बाई टू। मैंने हर एक स्टेप समझाया हुआ है एक एक करके, ठीक है, कि यहाँ पे टू बाई फोर फिर वन बाई टू आएगा डिनोमिनेटर में, फिर यहाँ से ये कुछ करेंगे टू ऊपर आ जाएगा ये, ये। तो आप एक एक स्टेप देख लेना क्योंकि कैलकुलेशन मिस्टेक बहुत ही कॉमन है इसमें। इसको प्रैक्टिस जरूर करना क्वेश्चन को, इवन तो आपने आंसर देख लिया है तब भी। ओके, ये वाले क्वेश्चन में अगेन, अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा इंटरेस्टिंग इसीलिए है क्योंकि ये पिछले पिछले वाले जैसा ही है पर थोड़ी सी चीज़ें डिफरेंट है। cos 60 हमने अभी देखा ये है one by two, sec thirty ये होगा one by cos thirty, cos thirty होता है रूट थ्री बाई टू, तो one by root three by two, तो ये आएगा टू बाई रूट थ्री, ठीक है। tan फोर्टी फाइव होता है वन, साइन थर्टी होता है one by two, cos forty five होता है वन बाई रूट टू, ठीक है। पहली मिस्टेक तो ये कि वैल्यूज गलत लिखी है आपने वो। दूसरी इसकी कैलकुलेशन थोड़ी सी टिपिकल है क्योंकि यहाँ पे one by four plus one by two आ गया, मतलब न्यूमरेटर कैलकुलेशन अलग चल रही है, डिनोमिनेटर की अलग चल रही है। तो अगर आप एक साथ नहीं कर सकते हो तो अलग अलग करके कर लो, पहले डिनोमिनेटर सॉल्व कर दो फिर न्यूमरेटर सॉल्व करो और फिर डिवाइड कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ओके, इसे सॉल्व करेंगे तो ये आएगा टेन बाय थ्री, ठीक है। ओके, यहाँ पे ये वीडियो खत्म होती है। इसके बाद एक्सरसाइज 8.2 जो है आपकी chapter 8 class 10 trigonometry की, आप वो अटेम्प्ट कर सकते हो। एनसीईआरटी से ना करना, Teachoo पे कंसेप्ट वाइज में सारे कंसेप्ट समझाए हुए हैं, सारे एग्जाम्पल्स और एक्सरसाइज के क्वेश्चंस की वीडियोस हैं और इम्पॉर्टेंट भी मार्क्ड हैं आपके लिए कि आपको ये अटेम्प्ट तो करने ही करने हैं, ठीक है। तो वहां से चेक कर सकते हो। सब्सक्राइब नहीं करा तो ऐसा धोखा मेरे साथ ना करो, सब्सक्राइब करना ना भूलना, ठीक है।
और नेक्स्ट वीडियो में हम complementary angle cos 90 minus theta, sine 90 minus theta वाले फॉर्मूले देखेंगे और उसके बहुत ही बढ़िया क्वेश्चंस करेंगे। और Trigonometry class 10 का कुछ भी चाहिए हो तो ये प्लेलिस्ट है आपके पास। चलो सी या गाइस।